नमस्ते हमारे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम आध्यात्मेक गुरू ओशो रजनीश के रोचक जीवन की और रुख कर रहे हैं जिन्होंने दुनिया पर गहरा प्रभाव छोड़ा है अपने उनूठे अपदेशों और जीवन शैली के लिए प्रसिद ओशो क का जीवन कई दिल्चस्प और कम ग्यात तत्यों से भरा हुआ है इस वीडियो में हम आपको ओशो रजनीश के शिप्यों के बारे में बताएंगे जो आपको हैरान और प्रभुत करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं ओशो का प्रारंभिक जीवन ओशो रजनीश जिनका अस प्यासा और विद्रोही भावना से चिन्हित था अन्य बच्चों के वप्रीत ओशो अपने सवाल पूछने के सभाव और प्रमप्रागत्मान दंडों से परे जीवन को समझने की इच्छा के लिए जाने जाते थे यह गुण उन्हें छोटी उमर से ही वविन अध्यात्मिक मारगों का अनुवेशन करने के लिए प्रियरित करता था जिसके उनके बाद के उपदेशों की नीव पड़े क्या आप जानते हैं कि ओशो ने अपने युवा वस्था में एक पूरे साल तक पूरी चुपी में विताया यह मौन का काल उनकी आध्यात्मिक यात्रा में एक म आकरशक पहलू है कहा जाता है कि उन्होंने 21 वर्ष की आजू में जबलपुर में एक पेड़ के नीचे आतमग्यान प्राप्त किया इस रहसे में अनुभव ने उन्हें गहराई में बदल दिया जिसके परिग्राम सवरूप उन्होंने अपनी सवय की दर्शन विक्सत की ज साथ करने युग्य स्थिती है उनके उपदेश वर्तमान शन में जीने और समाजिक शर्तों से मुक्त होने पर जोर देते थे इस द्रिष्टिकोंड ने उनके उपदेशों को वैश्विक दर्शकों के लिए सुलुप और आकरशक बना दिया जिससे सांस्कृतिक और धार्म सिमाओं का अतिकरमन हुआ विबादास्पद उपदेश और जीवनशेली ओशों के उपदेश अक्सर विबादास्पद थे और पारंपरिक मानताओं को चुनोते देते थे उन्होंने खुले आम सेक्स भौतिकवाद और आध्यात्मिक्ता जैसे विश्यों पर बात की जिने कई लोग वर्जित मानते थे उनकी खुली विचारधारा और आस्मानिया जीवनशेली ने परशंसा और आलाउचना दोनों को आकरशित किया 1970 के दश्क में ओशो ने पुड़े में एक आश्रम स्थापित किया जो दुनिया भर के आध्यात्मिक सादकों के लिए एक केंदर बन गया आश्रम में वभिन ध्यान तकनीके और कार्याशाले परदान की जाती थी जो विक्तियों को अपने भीतर की खोज करने में मदद करत थी हालाकि यह ड्रक्स के उप्योग और अनैक्तिक्ता के आरोपों के कारण विवाद का विशय भी बन गया जिससे ओशो की रहस्य में पहचान और भी बढ़ गई औरिगन कम्प्यून ओशो के जीवन का सबसे विवादास पद अध्याए 1980 के दश्क में अमेरीका के ओरगन में एक कम्यून की स्थापना था रजनीश पुरम कम्प्यून ओशो के सिधानतों पर आधारित एक आधर्श समाज बनने के इरादे से स्थापित किया गया था अपने चरम पर यह हजारों अनियाईयों को आश्रम परदान करता था हलाके कम्प्यून को कई कानूनी और परश हुए और आपराधिक गतिवीदियों के आरोप सामने आए जिसमें जैव आंतकवाद भी शामिल था अतन्त ओशो को गिरुफतार कर अमरीका से निर्वासित कर दिया गया उनके जीवन का यह काल उनके विरासत का सबसे बहस का विश्या है जो उनके मिशन की जटिलता और अनियाईयों पर इसके प्रभाव को उजागर करता है ओशो की विरासत और प्रभाव विवादों के बाव्यूद ओशो के उपदेश आज भी लाखों लोगों को प्रभावित करते हैं उनके वियाख्यान जो वभिन विशों को कबर करते हैं कई पुस्तकों में संकलित किये गए हैं और कई भाशाओं में अनुवादित किये गए हैं ओशो का ध्यान, माइंडफुलनेस और प्रमानिक रूप से जीने पर जोर समकालाईन सादकों के साथ गूंचता है। उने में ओशो इंटरनेशनल मेडिटेशन रिजाट उनके पदिशो का परत्यक्ष अनुभव करने के लिए एक लोगप्रिय गंतव्य बना हुआ है। इसके अलावा मनोंवग्यान और आध्यात्मिक्ता पर उनके विचारों ने वैश्विक स्तर पर विभिन सब सहयता और कल्यान आंदोलोनों को परेईरित किया है। ओशो की विरासत उनके विचारों की स्थाई शक्ती और आज की तेजतरार दुनिया में उनकी प्रासंगिकता का प्रमान है। ओशो रजनीश एक जटिल और विवादास पद विक्ती थे जिनका जीवन और उपदेश आज भी बहस और प्रिर्णा का कारण बने हुए हैं। भारत में उनके प्रारंभिक जीवन से लेकर अंतराश्रिय कंप्योनों की स्थापना तक ओशो की यात्रा सत्य की अडिक खोज और सामाजिक बंदनों से मुक्त होने की इच्छा से चिन्नत थी। चाहे आप उनके तरीकों से सहमत हो या नहीं इस से कोई संदे नहीं है कि उन्होंने आध्यात्मिक प्रिदर्शे पर गहरा प्रभाव डाला है। ओशो का कहना था कि उन्हें बच्पन में ही अपनी पहली आध्यात्मिक अनुभुती हुई थी। इस अनुभुव ने उनके जीवन की दिशा को पूरी तरह से बदल दिया और उन्हें आतमग्यान की और प्रेडित किया। ओशो ने बभिन ध्यान और योग तक्निकों का अभ्यास किया। उन्होंने ध्यान की नई विद्याविक्स जिन में से सबसे प्रसिद है डाइनेमिक मेडिटिशन। यह तक्निक व्यक्ति को शारीरिक और मानसिक शुद्धिक योर ले जाती है। प्रेम और समंदों पर विचार करते हुए ओशो का मानना था कि प्रेम एक सबसे शुद्ध और पवितर अनुभव है। वे प्रेम को आत्म ग्यान की प्रिक्रिया का एक महत्तपुरुन हिस्सा मानते थे और समंदों में इमानदारी और खुलापन को भड़ावा देते थे। ओशो के कुछ उपदेश और विचार समाज के परचलित मान्यत्यों के वप्रीत थे जिसके कारण वे हमेशा विवादों में रहे। उपदेशों में यौन समतंतरता, धार्मिक संस्थानों की अलोचना और समाजिक नियमों के विरुद बाते शामिल थी। ओशो ने राजनिती और समाज के वभिन मुद्दों पर खुल कर ब्यान दिये जिससे वे कई बार विवादों में घिर गए। उनके विचार अक्सर म मस्याओं का सामना करना पड़ा। 1985 में ओशो को गिरुफतार किया गया और उन्हें अमेरीका से निश्काशित कर दिया गया। अमरीका से निश्काशित होने के बाद ओशो ने भारत लोटने का निरणे लिया। वे पुनिस्थित अपने आश्रम में वापसा गए और वहीं से अपने उपदेशों को जारी रखा। अपने जीवन के अंतिम दिनों में ओशो ने शांती और साधना में समय बिताया। उन्होंने कई प्रवचन दिये और अपनी शिक्षाओं को दुनिया भर में फैलाया। ओशो ने अपने जीवन काल में कई पुस्त के लिखी जो उन के अनुयाईयों दारा रिकार्ड किये गए और परकाशित किये गए। ये भाशन उनकी शिक्षाओं का महत्वपुरण हिस्सा हैं और आज भी लाखों लोगों को प्रेरित करते हैं। उन्हें सित ओशो का आश्रम उनके अनुयाईयों के लिए एक महत्वपुरण स्थान ह यहां ध्यान और साधना के कई कार्यकरम आज योजित किये जाते हैं और यह जगा दुनिया भर के साधकों के लिए एक प्रेरियना स्रोर्त है। ओशो के इनुयाईयों उन्हें एक महान गुरू और मार्ग दर्शक मानते हैं। वे ओशो की शिक्षाओं को अपने जीवन का हिसा मानते हैं और उनकी दिशा नर्देशों का पालन करते हैं। ओशो की शिक्षाओं का आधुनिक समाज पर गहरा प्रभाव पड़ा है। उनके विचारों ने ध्यान और योग की परमपराओं को पुन जीवित किया है। और नई पीड़ी को आतमग्यान की दीक्षा में प्रियरित किया। ओशो ने योग और ध्यान की परमपरा में नई जान डाली। उन्होंने ध्यान की नई विदिया का विकास किया। और इन्हें सरल और सुलब बनाया। जिससे आज की भागदोड़भरी जिंदगी में भी इनहें अपनाना असान हो गया। ओशो के जीवन और शिक्षाओं पर कई फिल्में और डाकुमेंटरी बनाई गई हैं इनमें वाइल वाइल कंट्री प्रमुख है जो ओशो और उनके अनुयाईयों के अमरीका में समय की कहानी बताती है ओशो के जीवन और विचारों पर आधारित कई डाकुमेंटरी और शाक्सताकार करते हैं ओशो के बारे में कई मिधक और अफवाहे फैली हैं कुछ लोग उन्हें महान संत मानते हैं जबके कुछ उन्हें विवादित व्यक्ति के रूप में देखते हैं सचाई यह है कि ओशो की शिक्षाओं ने लाखों लोगों के जीवन को साकारात्मक रूप से प्रभ बाते शामिल थी ओशो को कुछ लोग मुक्तिदाता मानते हैं जबके कुछ उन्हें भ्रमित व्यक्ति के रूप में देखते हैं ओशो के छेप हुए तथ्यों के इस अन्यवेशन में हमारे साथ जुणने के लिए धन्यवाद हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें तांके आप अधिक सुचनात्मक सामागरी प्राप्त कर सकें